Hello everyone, welcome back to your own channel Qushyka Education. My name is Nidhi and today we are going to do our next session for vocab. Vocab में आज जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो सेम हमारा जो हम डेली करते हैं, जो सिमिलर वर्ड्स है synonyms आपको बताने हैं। Choose the one which best expresses the meaning of the given word. तो फर्स्ट वर्ड है आपका एविंस। एविंस मतलब क्या होता है? रिकलेक्ट, शो, अपीयर या फिर प्रोड्यूस। रिकलेक्ट क्या होता है? रिकलेक्ट होता है किसी बात को याद करना, ठीक है, किसी बात को याद करना होता है रिकलेक्ट। शो क्या होता है? शो मतलब दिखाना, ठीक है, शो मतलब दिखाना। अपीयर क्या होता है? देखो अपीयर हम एग्जाम्स के लिए यूज करते हैं कि एग्जाम्स में अपीयर होना, ठीक है, जैसे रीअपीयर के फॉर्म होते हैं, दोबारा से एग्जाम में अपीयर वापस से देना एग्जाम को, या फिर कोई चीज़ आपको दिख जाती है तो उसके लिए आप अपीयर यूज करते हो। देखो दिखाने में और दिखने में डिफरेंस है, तो शो और अपीयर में आपको डिफरेंस क्लियर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद है प्रोड्यूस। प्रोड्यूस करना आपको पता है किसी भी चीज़ की जो प्रोडक्शन होती है। तो बताइए एविंस का मतलब क्या होगा? एविंस मतलब होता क्या है? प्रदर्शित करना। सो कौन सा वर्ड यहाँ पे सिमिलर है? दो ही ऑप्शन बचते हैं हमारे पास जो इसके सिमिलर है, कौन से? बी या सी। तो बी होगा या सी होगा? दिखना या फिर दिखाना। प्रदर्शित करना मतलब क्या होगा? दिखाना मतलब शो करना। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? जो बी ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट होगा, ठीक है, दिखाना, शो करना। क्लियर। नेक्स्ट वर्ड है पर्नीशियस। पर्नीशियस क्या होता है? फिल्दी, फाउल, कॉन्टिन्यूस या इंजरियस। चारों के मतलब आपको पता है। फिल्दी और फाउल क्या होता है? गंदा, ठीक है, फिल्दी भी और फाउल भी दोनों क्या है? ये synonyms हैं। क्या होता है? गंदा। कॉन्टिन्यूस आपको पता है क्या होता है? लगातार। इंजी-, ये इंजरियस क्या होता है? इंजरी क्या होती है? चोट वगैरह लग जाती है, इंजरी होती है ना। पर्नीशियस मीनिंग होता है हानिकारक। तो कौन सा हमारा वर्ड सिमिलर होगा? फिल्दी फाउल तो होगा नहीं, गंदा है ना, और कॉन्टिन्यूस भी नहीं होगा लगातार। तो किससे रिलेटेड है? हानिकारक है, इंजरी से रिलेटेड आपका इंजरियस मत आपका वर्ड होगा, ठीक है ना, जो हार्मफुल होता है, इंजरियस होगा। तो डी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है मोर्डेंट। मोर्डेंट बताइए क्या होता है? स्टूपिड, पेंसिव, सेंसलेस या फिर सरकास्टिक। मोर्डेंट मीन्स स्टूपिड, आपको पता है क्या होता है स्टूपिड। पेंसिव क्या होता है? पेंसिव होता है जो गहरी सोच में किस खो जाते हैं हम, चिंताग्रस्त आप बोल सकते हो, ठीक है, चिंताग्रस्त। सेंसलेस आपको पता है जिसके अंदर सेंस नहीं होती, सेंसलेस। सरकास्टिक क्या होता है? ताना, ठीक है ना, ताने वाले वे में होता है ताना। तो मॉर्डेंट क्या होगा चार ऑप्शन में से? मॉर्डेंट मीन्स क्या होता है? चुभने वाली जो टिप्पणी होती है ना, जो चुभ जाती है हमें जो बात, ठीक है, वो होता है मॉर्डेंट, चुभने वाली टिप्पणी, ठीक है। तो कौन सा वर्ड सिमिलर होगा? जो डी ऑप्शन है सरकास्टिक, ताने की वे में, ठीक है, तो डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट होता है, mordant means sarcastic. Next is pragmatic. Pragmatic क्या होता है?
थियोरेटिकल, रियलिस्टिक, परफेक्ट या सिंपल, ये तो चारों आपसे आपको पता है ऑप्शन। थ्योरी से रिलेटेड होगा थियोरेटिकल, ठीक है, रियलिस्टिक जो वास्तविकता से रिलेटेड, परफेक्ट होता है जो चीज़, सिंपल जो बिल्कुल सिंपल होती है। बताइए प्रैग्मेटिक का मीनिंग क्या होता है? ऐसे वर्ड्स बहुत बार आपको मिलेंगे कि आपको वर्ड ऐसा दे दिया जाएगा, चारों ऑप्शंस आपको पता होंगे लेकिन आपको सिर्फ जो दिया हुआ है वर्ड वही नहीं पता होगा, तो भी काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। प्रैग्मेटिक क्या होता है? व्यवहारिक, ठीक है ना, व्यवहारिक। तो कौन सा यहाँ पे वर्ड आपका ठीक रहेगा? व्यवहारिक। जो बी ऑप्शन है ना, रियलिस्टिक, व्यवहार वाली जो बात है, जो सही बात है वही बोली जाएगी। तो यहाँ पे रियलिस्टिक, वैसे तो चारों ही ऑप्शंस यहाँ पे ऐसे हैं, लेकिन आपको जिस तरीके के ऑप्शंस है उसी तरीके का आपको आंसर देना पड़ेगा, ठीक है। व्यवहारिक है तो वो किससे रिलेट करता है? थोड़ा बहुत रियलिस्टिक से करता है, बाकी तो, बाकी से तो बिल्कुल भी नहीं करेगा, ठीक है। जो व्यवहार वाली बात है वो ही रियलिस्टिक होगी, असल बात जो है। तो बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट है अपोजिट। अपोजिट क्या होता है? काइंड, फेवरेबल, इलेक्वेंट या फिर अप्रोप्रिएट। इलोक्वेंट आपको पता है, हमने पिछली क्लास में किया, किया था। इलोक्वेंट क्या होता है? बोलने में जो कुशल होता है, ठीक है ना, जो बोलने में कुशल होता है वो क्या होता है? इलोक्वेंट, बोलने में कुशल। फेवरेबल आपको पता है किस चीज़, किसी के भी फेवर में, जो हमारे लिए या फिर फेवरेबल है। अप्रोप्रिएट जो बिल्कुल एग्जैक्ट है, सही है। काइंड आपको पता है दयालु। तो अपोजिट मीन्स क्या होता है? अपोजिट होता है उचित, अपोजिट होता है उचित। तो कौन सा ऑप्शन सिमिलर होगा? डी ऑप्शन, अप्रोप्रिएट, वही जो उचित है, ठीक है ना। अपोजिट मीन्स क्या होता है? अप्रोप्रिएट, उचित, ठीक है। तो डी ऑप्शन हमारे यहाँ पे करेक्ट होता है। क्लियर? तो ये हमारे synonyms होते हैं। अब हम चलते हैं हमारे antonyms पे। Antonyms है आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, choose the word opposite and meaning. Opposite आपको बताने, antonyms आपको बताने। फर्स्ट वर्ड है फिकल। फिकल क्या होता है? <clears throat> फिकल का जो अपोजिट है वो आपको बताना है। डेबिलिटेटिंग, फर्म, रिपल्सिव या फिर यील्डिंग। फिकल मीन्स क्या होता है? फिकल होता है चंचल आप बोल सकते हो, ठीक है, चंचल बोल सकते हो, अस्थिर आप बोल सकते हो, ठीक है। वैसे तो चंचल में ही हो जाएगा ये क्लियर। या फिर आप बोल सकते हो जो बार बार बदलता है, ठीक है ना, बार बार बदलने वाला। तो कौन सा वर्ड यहाँ पे सूट करेगा? डेबिलिटेटिंग मीन्स क्या होता है? कमज़ोर करने वाला, ठीक है ना। डेबिलिटेटिंग मतलब क्या होता है? जो कमज़ोर करता है, कमज़ोर करने वाला। फर्म आपको पता है क्या होता है? मजबूत, ठीक है, फर्म होता है मजबूत। रिपल्सिव आपको पता है क्या होता है? घृणात्मक, जिस जो आपको अच्छा नहीं लगता, घृणात्मक। यील्डिंग क्या होता है? यील्डिंग होता है हार मानने वाला, ठीक है, हार मानने वाला। ये वर्ड भी हम वोकैब में काफ़ी बार कर चुके हैं, हार मानने वाला। तो अब आपके पास चार ऑप्शन है, तो फिकल का कौन सा ऑप्शन ज़्यादा सही रहेगा? फर्म, मजबूत जो है, ठीक है, क्योंकि ए, सी और डी तीनों क्या है? नेगेटिव है, सिर्फ बी ही है जो मजबूत, जो पॉजिटिव है, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट होता है, answer is B. Words important है, ये सारे ही वर्ड्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट भी चलते हैं, सेकंड है प्रोफाउंड। प्रोफाउंड क्या होता है? मिस्टीरियस, डिफिकल्ट, सुपरफ्लुअस या फिर सुपरफिशियल।
प्रोफाउंड, प्रोफाउंड क्या होता है? जो गहरा होता है, प्रोफाउंड मतलब गहरा। मिस्टीरियस आपको पता है जो रहस्य से रिलेटेड हो, रहस्यमयी होता है जो, ठीक है। डिफिकल्ट क्या होता है? मुश्किल। सुपरफ्लोस क्या होता है? अधिक से ज़्यादा, जितनी ज़रूरत नहीं होती। ये वर्ड हम बहुत बार यूज़ करते हैं एरर्स में, अधिक से ज़्यादा, ठीक है। सुपरफिशियल क्या होता है? सुपरफिशियल क्या होता है? छिछला, मतलब क्या होगा आपका अपोजिट है वो डी ही होगा, ठीक है। प्रोफाउंड गहरा होता है तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा? छिछला, मतलब सुपरफिशियल, ठीक है। तो डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट बनता है, ठीक है। नेक्स्ट है, next word is tremulous. Tremulous क्या होता है? हेल्दी, ओबीज, यंग या फिर स्टेडी। हेल्दी आपको पता है क्या होता है? जो स्वस्थ होता है। ओबीज होता है मोटा, ठीक है, ओबेसिटी बीमारी भी जो होती है। यंग आपको पता है जो यूथ्स होते हैं, यंग होते हैं, जवान होते हैं। स्टेडी क्या होता है? स्थिर, ठीक है। स्टेडी क्या होता है? स्थिर। तो बताइए यहाँ पे कौन सा एग्जैक्ट ऑप्शन होगा? ट्रेमुलियस मीन्स क्या होता है? कांपता हुआ, ठीक है, कांपता हुआ या फिर हिलता हुआ, ठीक है ना। तो कौन सा वर्ड हमारा इसका अपोजिट होगा? अपोजिट आपको बताना है। कांपता हुआ, हिलता हुआ का क्या होगा अपोजिट? स्टेडी, जो स्थिर है, ठीक है, जो स्टेबल है। जो डी ऑप्शन हमारा क्या होता है यहाँ पे करेक्ट बनता है, ठीक है। नेक्स्ट है डिसकॉन्सोलेट। डिसकॉन्सोलेट क्या होता है? जॉयस, अनप्रेजुडाइज्ड, प्रोमिनेंट या फिर थैंकफुल। डिसकॉन्सोलेट, जॉयस आपको पता है जो आनंदमित होता है, ठीक है, आनंद में। अनप्रेजुडाइज मतलब क्या होता है? पूर्व ग्रह रहित, ठीक है, अनप्रेजुडाइज मतलब पूर्व ग्रह रहित। प्रोमिनेंट क्या होता है? फेमस होता है, इंपॉर्टेंट होता है, फेमस, ठीक है। थैंकफुल आपको पता ही है। तो डिसकॉन्सोलेट मीन्स क्या होता है? डिसकॉन्सोलेट होता है उदास। कंसोल, किसी को कंसोल कर रहे हो, सांत्वना दे रहे हो, डिसकॉन्सोलेट क्या होता है? उदास, ठीक है। तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा? ए जॉयस, ठीक है, आनंद में है, ठीक है। ए ऑप्शन जॉयस क्या होगा? करेक्ट होगा। क्लियर। नेक्स्ट है अर्बेन। अर्बेन क्या होता है? अर्बन नहीं है, देखो अर्बेन है, बट उसी से रिलेटेड है, ये उसी से बना है। अर्बन आपको पता है ना क्या होता है? अर्बन, अर्बन स्टेट्स होती हैं, रूरल होती हैं। रूरल बेसिकली जो आपकी टाउन से आउटसाइड होती है, जो जैसे गांव वाला एरिया होता है, जैसे लैंड वाला पार्ट ज़्यादा होता है जहाँ पे, ठीक है, बिल्डिंग्स वगैरह कम होती हैं। अर्बन क्या होता है? जो आप आपके शहर होते हैं वो, ठीक है, अर्बन एरियाज से रिलेट करते हो या फिर रूरल से, ऐसे पूछते हैं ना, तो वही होता है अर्बन रूरल। यहाँ पे लेकिन ई है, ये अर्बेन है, लेकिन उसी से सिमिलर है बिल्कुल। तो बताइए रूरल, क्रूड, नेटिव या फिर लाउड, आपको अपोजिट बताना है। अपोजिट यहाँ पे रूरल नहीं बनेगा, ये नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये अर्बेन नहीं है, ये अर्बेन है, अर्बन नहीं है। वो अर्बन और रूरल वो अलग होता है, ये अर्बेन है। अर्बेन मतलब होता है अ, ये होता है सभ्य, ठीक है ना। वो अर, वो अर्बन क्या है? वो अर्बन होता है जो आप पे आपके बिल्डिंग्स वगैरह, जो शहर वाला एरिया होता है। ये अर्बेन क्या होता है? जो सभ्य होता है, ठीक है, सभ्य। तो इसका अपोजिट क्या होगा? असभ्य, जो क्रूड होता है, ठीक है ना।
असभ्य, ये इसका अपोजिट होगा, ना कि रूरल। तो जो बी ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट होगा। नेटिव आपको पता है जो देसी देसी होता है, जो अपनी मूल जड़ों से जुड़ा होता है, ठीक है। लाउड आपको पता है कि क्या होता है, तेज जो साउंड होती है। तो यहाँ पे अर्बेन का अपोजिट क्या हो जाता है, क्रूड, ठीक है, सभ्य असभ्य, क्लियर। तो ये हमारे सेवन जो synonyms है, antonyms हैं, वो कवर होते हैं यहाँ पे। आज मैं आपका जो वोकैब वाला पार्ट है वो नहीं करा रही हूँ, सिर्फ आपको ये करने हैं आज की क्लास में, एमसीक्यूज करने हैं। शाम को हम आपकी जो आठ बजे या फिर साढ़े आठ बजे, ठीक है, आपकी क्लास होगी वर्ब की, जिसमें आज हमें टाइप्स करने हैं, ठीक है। तो उसके साथ कंटिन्यू करेंगे शाम को। Till then take care, bye bye.